Hi friends, welcome to the kitchen yummy and healthy. मैं indu jain स्वागत करती हूँ आपका आपकी अपनी रसोई यम्मी एंड healthy में।
आज मैं बना रही हूँ cheese pizza appam. देखने में ये बड़े सुंदर से लग रहे हैं ना, और मैं श्योर हूँ कि आपने इससे पहले इसे कभी बनाए भी नहीं होंगे और खाए भी नहीं होंगे। बड़े टेस्टी से बने हैं ये। मैं आपको इसको थोड़ा सा तोड़ के दिखाती हूँ। ज़रा सा लगाई मैंने सॉस, और देखिए इसके बीच में जो आप ये थ्रेड्स देख रहे हैं ना, ये चीज़ के हैं और खाने में तो ये बड़े स्वादिष्ट हैं। तो फिर देरी क्यों करें, चलिए हम शुरू करते हैं बनाना इसे। इसको बनाने के लिए मैंने लिए एक कप सूजी, नॉर्मल सी सूजी है जो सब घरों में होती है। तीन टेबल स्पून है दही। दही आप अपनी पसंद के अनुसार ले सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा या कम, विशेष फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे मैंने लिया स्वाद के अनुसार नमक, जो करीबन है three fourth teaspoon, chilli flakes half teaspoon, आप तीखा पसंद करती है तो ज़्यादा डाल सकती है। एक टीस्पून करीबन लिया है मैंने मिक्स हर्ब, आप चाहे तो ओरिगेनो भी डाल सकती है। एक बाउल है ये स्वीट कॉर्न्स का। मैं ज़्यादा सब्जियों का प्रयोग कर रही हूँ। शिमला मिर्ची कटी हुई बारीक, और ये चीज़ है छोटे-छोटे टुकड़ों में कटा हुआ मोज़रेला चीज़, इसे मैंने ग्रेट नहीं किया है, छोटे-छोटे टुकड़ों में काटा है। और पिज़्ज़ा एंड पास्ता सॉस दो टेबल स्पून। इन सबको हम मिला लेते हैं। थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। ये सब चीज़ें आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। सब्जियों में आप प्याज, गाजर, जो भी सब्जी आपके पास में हो, आप जो पसंद करती हो वो डाल लीजिए। मैं जैन तरीके से बना रही हूँ तो मैं केवल ये दो सब्जियाँ ही डाल रही हूँ। यहाँ पे पानी और डाल दिया मैंने। पानी की मात्रा का इसमें करीबन थ्री फोर्थ ग्लास लग जाएगी। ये देखिए इस प्रकार का घोल मेरा तैयार हुआ है। अभी हमें पता नहीं इसमें कितना पानी की और ज़रूरत होएगी, तो हम एक बार इसे रख देंगे रेस्ट करने के लिए। दस से पंद्रह मिनट ढक देते हैं और उसके बाद इसे दस पंद्रह मिनट बाद खोलेंगे। ये दस पंद्रह मिनट हो चुके हैं, पंद्रह मिनट हुए हैं एग्जैक्टली। यहाँ पे मैं इसे एक बार देख लेती हूँ, क्योंकि सूजी को भिगाने के लिए हमें थोड़ी देर इसे रेस्ट कराना ज़रूरी होता है। घोल हमारा ऑलमोस्ट रेडी सा है, तो हम यहाँ डालते हैं वन फोर्थ से भी कम डाला है मैंने बेकिंग सोडा। आप चाहो तो इनो का प्रयोग भी कर सकते हो।
थोड़ा सा पानी डाला है मैंने और इस प्रकार एक बार वापस मिक्स कर लेते हैं। ये घोल की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट सी ही लग रही है। देखिए, मैं इसे थोड़ा सा फेंट लेती हूँ। अच्छा से फेंटने से इसके फ्लफी से बनेंगे हमारे जो appam बनाएंगे हम। cheese pizza appam नाम है इसका, बड़े स्वादिष्ट बनेंगे। तो लीजिए, ये इस प्रकार का मेरा घोल तैयार हो गया। आप देख पा रहे हैं ना। यहाँ पे मैंने चढ़ा दिया है गैस पे appam का सांचा, जिसे मैंने ग्रीस कर लिया है। गैस की आंच मैं बता देती हूँ एकदम लो है मेरी, तेज़ नहीं रखूँगी। और इसमें डाल दूँगी मैं ये appam का घोल जो है मैंने बनाया है। इस प्रकार सारे इन सांचों में मैं लगा करके इनको रख दूँगी ढक करके दो से तीन मिनट पकने के लिए। तीन मिनट बाद हम देखेंगे कि इसकी क्या स्थिति रहती है। पहले इसे ढक देते हैं और दो तीन मिनट बाद इसे खोल के देख लेते हैं। चलिए खोलते हैं इसे। आप देख रहे हैं कि ऊपर से इसका कलर चेंज हो गया है। ये देखिए, इसका मतलब है कि नीचे से ये हल्के हल्के सिक गए हैं। तो हम इन्हें पलट देते हैं। हम ज़्यादा नीचे से अभी कुरकुरे इन्हें नहीं करने वाले हैं। ये देखिए, इस प्रकार के हुए हैं। हम इन्हें पलट देंगे। तो लीजिए, सारा पलट देती हूँ मैं। इनको पलटने के बाद अब हम इनको पिज़्ज़ा का स्टाइल देंगे। तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा इसे कुरकुरा करने के लिए ग्रीजिंग कर देती हूँ। मैंने बटर घी का इस्तेमाल किया है, आप चाहो तो बटर, तेल जो चाहो आप यूज कर सकते हो। सेट कर देते हैं एक बार इनको और अब देते हैं इनके ऊपर में पिज़्ज़ा सॉस। भाई पिज़्ज़ा का appam बना रहे हैं तो पिज़्ज़ा सॉस तो बहुत ज़रूरी है। आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा लगाइए इन्हें। सब पे मैंने लगा दी है। और इसके बाद हम इसमें प्रयोग करेंगे वही चीज़ का जो सबकी पसंद होती है। अगर चीज़ का प्रयोग नहीं करेंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा। तो लीजिए, सबका ऊपर हम चीज़ भी लगा देते हैं। और फिर थोड़ा सा इसे पिज़्ज़ा का लुक देने के लिए हम इस पे यूज़ करेंगे वेगीज़। मैं कॉर्न और शिमला मिर्च यूज कर रही हूँ, आप अपनी पसंद के अनुसार जो भी चाहो कर सकती हो। वेगीज़ को यूज करने के बाद हम फिर इसे एक बार के लिए ढक करके रख देंगे। वेगीज़ को हम अच्छी तरह से सेट भी करके रखेंगे, क्योंकि ये गोल है तो थोड़ा सा इधर उधर गिरने का भी डर रहता है, तो हम अच्छे से सेट करके इसको ढक देंगे। तीन चार मिनट इसे पकने में लगेंगे। इसके बाद हम इसे वापस खोल के देख लेते हैं। आप देख रहे हैं कि चीज़ एकदम पिघल गया है और ये नीचे से भी सिक गया है, लाल सा दिख रहा है ना। तो हम अब इसे निकाल लेंगे।
हमारे पास जो घोल है, एक कप सूजी जो हमने ली है, इससे करीबन 25 appam बन जाएंगे। तो आप अपने घर के अनुकूल आपको कितने बनाने हैं मात्रा को अकॉर्डिंगली सेट कर लीजिएगा। ये देखिए हमारे सुंदर से बन गए हैं ना। कैसी लग रही है आपको रेसिपी? अगर पसंद आ रही है तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल का आइकन देना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे हम किसी नई रेसिपी के साथ, लेकिन जाने से पहले मैं आपको एक बार और दिखा दूं इसका टेस्ट एंड टेक्सचर। देखिए है ना सुंदर। तो बाय बाय, जय जिनेंद्र।